दोस्तों फाइनली इजराइल ने अपने सबसे घातक हथियार को मैदान में उतार दिया है और इजराइल के इस हथियार ने आज अपना पहला शिकार भी कर लिया है। और इस वीडियो में हम पहले तो इस हथियार से जुड़ी न्यूज़ के बारे में जानेंगे और बाद में हम इजराइल के इस हथियार के बारे में डिटेल में जानेंगे। दरअसल इजराइल और हमास जंग में अब तक इजराइल का मुकाबला केवल हमास के साथ ही हो रहा था, लेकिन आज यमन के हूती रेबल्स की तरफ़ से इजराइल के ऊपर एक बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया गया है। लेकिन आप कहेंगे कि हूती रेबल्स के पास बैलिस्टिक मिसाइल आई कहाँ से है? तो ये बैलिस्टिक मिसाइल इनको ईरान की तरफ़ से दी गई है और ईरान की इसी मिसाइल की मदद से आज हूती रेबल्स ने इजराइल के इलिट पोर्ट को निशाना बनाने की कोशिश की थी। लेकिन इस हमले के होने से पहले ही इजराइल ने अपने एरो डिफेंस सिस्टम की मदद से हूती रेबल्स की इस बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराया है। और अब मैप में जानते हैं कि इस हमले को कहां पर करने की कोशिश की गई है। तो ये है सऊदी अरब। सऊदी अरब के नीचे ही यमन पड़ता है और यहीं पर हूती रेबल्स रहते हैं। हूती रेबल्स की तरफ़ से जिस समय इस मिसाइल को दागा गया था, उस समय ये मिसाइल गल्फ ऑफ़ अकाबा के रास्ते इजराइल पर हमला करने जा रही थी, लेकिन फिर इजराइल के एरो डिफेंस सिस्टम ने इस मिसाइल को इंटरसेप्ट करके गल्फ ऑफ़ अकाबा में ही मार गिराया है। और जो ये गल्फ ऑफ़ अकाबा है, इसके लेफ़्ट साइड में ही स्वेज कैनाल पड़ता है। और अब जानते हैं इजराइल के इस एरो डिफेंस सिस्टम के बारे में। जो ये एरो डिफेंस सिस्टम है, इसको अमेरिका और इजराइल ने 1990 से बनाना शुरू किया था और 1999 में इजराइल ने इस डिफेंस सिस्टम को अपनी सेना में भी शामिल कर लिया था। इजराइल और अमेरिका ने इस डिफेंस सिस्टम को शॉर्ट रेंज और मीडियम रेंज के लिए बनाया था, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स में बताया जाता है कि ये एक लॉन्ग रेंज का डिफेंस सिस्टम है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये डिफेंस सिस्टम बैलिस्टिक मिसाइल को वातावरण में घुसने से पहले ही मार गिराता है और वातावरण के अंदर भी ये बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराता है। एरो डिफेंस सिस्टम किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को 90 किलोमीटर से 150 किलोमीटर ऊपर ही मारकर गिरा देता है, जिस समय इस डिफेंस सिस्टम से इंटरसेप्टर मिसाइल निकलती है और जब ये मिसाइल टारगेट को हिट करने वाली होती है, उस समय इस मिसाइल की स्पीड नो मैक होती है और ये एरो मिसाइल दुश्मन की बैलिस्टिक मिसाइल के चार मीटर पास में होती है, उस समय ये मिसाइल खुद को तबाह कर लेती है, जिससे दुश्मन देश की बैलिस्टिक मिसाइल का बच पाना लगभग इम्पॉसिबल होता है। एरो मिसाइल की सबसे खास बात यह भी है कि इसमें टू वे डेटा लिंक लगा हुआ है, जिसका फ़ायदा यह होता है कि जब भी किसी भी देश की तरफ़ से इजराइल के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करने की कोशिश की जाती है, उस समय यह मिसाइल तुरंत ही लॉन्च कर दी जाती है। भले इस मिसाइल की ट्राइजेक्टरी को फिक्स नहीं किया गया हो, इस मिसाइल की ट्राइजेक्टरी को बीच में ही चेंज कर दिया जाता है। एरो मिसाइल की एक खास बात यह भी है कि ये मिसाइल दुश्मन देश की डिकोय मिसाइल को भी काफ़ी आराम से पहचान लेती है, जिससे ये मिसाइल शत प्रतिशत एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट करती है।
इस डिफेंस सिस्टम की अगर एक्यूरेसी की बात की जाए तो जिस समय एक एरो मिसाइल को फायर किया जाता है, उस समय इस डिफेंस सिस्टम की एक्यूरेसी 90 प्रतिशत होती है और जिस समय इस डिफेंस सिस्टम से दो मिसाइलों को फायर किया जाता है, उस समय इस डिफेंस सिस्टम की एक्यूरेसी 99.99 परसेंट होती है। इस डिफेंस सिस्टम की मदद से 30 सेकंड के अंदर ही पाँच बैलिस्टिक मिसाइलों को मारकर गिराया जा सकता है। इजराइल और अमेरिका इसी डिफेंस सिस्टम के एरो फोर वर्जन को बना रहे हैं और एरो फोर मिसाइल की सबसे खास बात यह होगी कि दुश्मन देश की हाइपरसोनिक मिसाइलों तक को मार गिराएगी। जिस समय इजराइल की तरफ़ से इस डिफेंस सिस्टम को अपनी सेना में शामिल किया जा रहा था, उस समय भारत ने भी इस डिफेंस सिस्टम की मांग की थी और इस डिफेंस सिस्टम को देने के लिए इजराइल तो तैयार हो गया था, लेकिन अमेरिका ने वीटो लगाकर इस डिफेंस सिस्टम को भारत को देने से साफ़ साफ़ मना कर दिया था। सेम इसी स्पेसिफिकेशन के साथ हमारा बीएमडी यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी आने वाला है। आपको क्या लगता है कि क्या हमारा बीएमडी सिस्टम भी एरो डिफेंस जितना ही पावरफुल होने वाला है? हाँ या फिर ना, इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.